हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। तो हम इस video में सीखेंगे F2L solve करना। क्रॉस बॉटम में रहता है और ये एच पीस और ये कॉर्नर दोनों ये ऐसे बनाएंगे। ये आपको दिख रहा होगा पेयर, इसको पेयर बोलते हैं F2L में से। अभी तक हम लोग जितना भी सॉल्व किया बिगनर मेथड से, ये क्रॉस बनाने के पास चार कॉर्नर लगाने के बाद हम लोग ये एच पीस लगाते थे। ये लगाने के बाद लास्ट लेयर सॉल्व करते थे। लेकिन इसमें क्या है कि हम दोनों ये, ये दोनों एक ही बार लगा देंगे। ये जो एच पीस है और ये कॉर्नर दोनों एक ही पास एक ही साथ में लगा देंगे। ये जो, जो कॉर्नर है ये एच पीस है, दोनों एक साथ में ही लगेगा इसमें F2L में। देख सकते हो क्रॉस रेडी है, हम इसको सॉल्व करेंगे। तो हम लोग स्टार्ट इधर से कर देते हैं, यहाँ से। अभी ये हमारा सॉल्व है, एक पीस, एक पीस सॉल्व है तो इसको हम लोग लगा देंगे। लगाने से ऐसा नहीं है कि ये लगाने के बाद मैं नहीं बोलता हूँ, ऐसा एक है तो अगर है तो पहले हम लोग इसको लगा देंगे। ये हमारा ये साइड में इधर आता, ये देख सकते हो ये पीस यहाँ का नहीं है, ये पीस यहाँ आता। ऑरेंज और ये ब्लू, ब्लू के बीच में आता ऑरेंज और ये ब्लू, आप देख सकते हो ऑरेंज और ब्लू। तो आपको पता ही है इधर भेजना है, इसको इधर करना, ऊपर करना, ऐसे सॉल्व। तो ऐसे हम लोग का टाइम ज़्यादा से ज़्यादा टाइम ऐसे हम लोग का बच जाता है। अभी यहाँ का ढूंढेंगे हम लोग, यहाँ का हमारा ये है, इधर है बॉटम में, बॉटम में अगर है तो इसको बाहर निकालेंगे और ये हमारे यहाँ आ गया। अब ये हम लोग देखना है ना, ये वाइट टॉप में, वाइट टॉप में है तो वो भी वाइट टॉप में ही था, लेकिन वो सॉल्व था, उसको आप छोड़ ही दो, उसको मत देखो आप। ये वाइट टॉप में है ना, तो इसका एच पीस ढूंढेंगे हम लोग। ये एच पीस इधर है इसका, अगर इसका एच पीस इधर है ना, अगर ये, ये राइट साइड आ रहा है, आप देख सकते हो राइट में आ रहा है, ये, ये राइट साइड आता। अगर ये राइट साइड में लगेगा तो इसको लेफ्ट में करेंगे, अगर लेफ्ट में लगेगा राइट साइड में करेंगे। लेकिन इसी को करेंगे जिसका कॉर्नर वाइट टॉप में हो, जिसका वाइट टॉप में होगा उसको हम लोग ये सेंटर मैच करके करेंगे। तो इसको लेफ्ट में डालेंगे। लेफ्ट में डाल के यहाँ है ना, ये देख सकते हो, इसके सामने लाएंगे। इसके सामने लाने से हमारा ये बन गया पेयर। ये हमारा हो गया पेयर हो गया। ये हमारा पेयर बन गया। पेयर होने के बाद इसको हम लोग, आपको पता ही होगा, ऐसे करके बाहर कैसे निकालते हैं, बाहर निकाल दिया, एक बार इसको नीचे कर दिया, ये सॉल्व हो गया। बस इतना ही ईजी है। आप जितना सोच रहे हो उतना मुश्किल नहीं है, बहुत इजी है, इतना ज़्यादा इजी है, इससे ज़्यादा इजी कुछ नहीं है। ठीक है, ये आप देखो, ये वाइट इसमें राइट साइड है, आप देख सकते हो वाइट राइट साइड में है इसमें। इसका एच पीस कहाँ है ढूंढेंगे, इसका एच पीस ये इधर है, ब्लू रेड, ये ब्लू है रेड है ना, ये भी ब्लू है रेड है, ये रेड है और ब्लू है, ये भी रेड है और ब्लू है। तो अगर ये सिचुएशन में है, राइट साइड हो या लेफ्ट साइड हो, उससे हमें मतलब नहीं है, लेकिन ये वाइट है ना, वाइट, वाइट के पीछे नहीं होना एच पीस। कलर भी अब देखो कलर मैच नहीं है, इधर रेड है इधर ब्लू है, तो कलर मैच नहीं है। ये हम लोग को अगर इधर है ना वाइट, वाइट इधर है तो हम लोग को उधर होना, मतलब किसी भी हालत में वाइट के पीछे नहीं रहना, इसका एच पीस वाइट के पीछे नहीं रहना। अगर वाइट ऐसे जा रहा है ना, इधर जा रहा है ना, वाइट यहाँ आया ना, तो इसके पीछे नहीं रहना, इधर रहना। इधर आएगा तो इसके सामने चिपक जाता है, इधर आएगा तो इधर चिपक जाता। तो ये एच पीस पीछे नहीं रहना और यहाँ चिपक के नहीं रहना, इधर एक ही जगह रहना, यहाँ रहना, बस इसके अपोजिट में रहना, बस कुछ नहीं, ऐसे रहना। ये उधर जाना, तो उधर जाना बोले तो कैसे करेंगे हम लोग, ये ध्यान दे देंगे हम लोग, इधर खाली है ना, इधर खाली, ये सब सॉल्व नहीं है ना, इधर खाली है ना, तो इधर खाली है, तो इसको हम लोग, हमारा ये है कॉर्नर, एक बार ऐसे टर्न करके नीचे करेंगे, नीचे करके उसको नचा देंगे, नचा के ऊपर कर देंगे। अभी हमारा ये बैक था, देख सकते हो पीछे था, अभी ये साइड आ गया।
इधर था ना, अभी बैक में था, इसके वाइट के पीछे था, अभी वाइट के आप देख सकते हो इधर आ गया। तो हम लोग इसको यहीं लगेगा, जहाँ पे लगेगा ना, ये कॉर्नर को ध्यान दे, ये पीस किधर है वो छोड़े आप, ये कॉर्नर जहाँ पे लगेगा ना वहीं पे रखेंगे कॉर्नर। अगर इधर है ना तो आप घुमा के इधर करें। ये सेंटर ऑफ मैच नहीं करना है, जिसका वाइट टॉप में है उसी को मैच करना है, बाकी का मैच नहीं करना। जब जब वाइट टॉप में जाएगा तब तब आपको मैच करके सॉल्व करना है। अगर नहीं है, टॉप में नहीं है, राइट साइड है, बैक में है, लेफ्ट में है, फ्रंट पे है, तो उसके लिए बता रहा मैं। तो अभी हमारा राइट में है, राइट में है, उसके पीछे साइड में ये है, उसका एच पीस है। तो एक बार हम लोग आर लगा देंगे। आर लगाने से पेयर बना, पेयर बना ना, पेयर बनने के बाद एक बार यू आप देख सकते हो, सॉल्व, सॉल्व हो गया। इससे ज़्यादा, इससे ज़्यादा इजी आपको कौन समझाएगा? किसी भी video में आप इससे ज़्यादा इजी आप समझाएं। हाँ ये है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा, लंबा हो जाएगा, लेकिन मैं समझाऊंगा, अगर नहीं समझ में आएगा ना तो किसी भी video में आपको समझ में नहीं आएगा। तो हम लोग ये सॉल्व करेंगे। अभी हमारा देख सकते हो आप, ये साइड में है, यहीं लगेगा, red green white, red green white, ये तीन इसमें है, यहीं लगेगा। लेकिन इसका एज पीस कहाँ है? इसका एज पीस फिर से इसके पीछे, वाइट के पीछे ही है, तो हमको वाइट के पीछे नहीं चाहिए। तो अभी हम लोग इसको नीचे करेंगे ना तो ये टूट जाएगा। तो एक बार हम लोग इसको इधर ला लेंगे, आप चाहे तो उधर भी ला सकते हो, लेकिन हम लोग इधर ला लेंगे। इधर लाने के बाद ये खाली है, ये स्लॉट खाली है। ये स्लॉट खाली करने से, ऐसे करने से कुछ नहीं होगा। एक बार इसको नचा देंगे, ऐसे था, नचा देंगे। अभी इसको बैक में था, अभी उधर हो गया, उधर हो गया, फिर इसको रिटर्न यहाँ कर लेंगे। अभी आप देखो ये मैच है, उसमें क्या था, मैच नहीं था, इसमें मैच है। रेड रेड मैच है ना, देख सकते हो आप, red green red green, red green red green है ना, तो ये दोनों मैच हैं। अब दोनों मैच है तो कैसे हम लोग करना है, इसको यहाँ करेंगे जहाँ पे पहले किए थे ना, ये खाली है ना, ये खाली वाला से इधर करेंगे ताकि इधर करने से कोई दिक्कत ना हो हमें, ठीक है ना। तो अगले video में मतलब अगले वाला जो सॉल्व किया हम लोग, अगले सॉल्व किया तो हम लोग ऐसे किया था, पेयर बना मिलाया था, लेकिन ये पेयर नहीं बन रहा है। अब देखो ध्यान से देखो, पेयर नहीं बन रहा है। ऐसे किया था, ऐसे किया ना, अगला बेर में उसको सॉल्व करने में ऐसे किया, पेयर बना नहीं, पेयर वो बन गया था, ये नहीं बना। सेम सिचुएशन है, कलर मैच है, बस चेंज क्या है, कलर मैच है। तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, ये अब नीचे जाता, इसको नीचे करेंगे, ये ले गए थे उसके पास, अब वो लाएंगे इसके पास। ये दो बार यहाँ कर दीजिए, ला दीजिए, इसको सॉल्व, ये बन गया। मैं बता रहा कैसे कलर मैच है। अगर कलर मैच नहीं है तो ये जाएगा, अगर कलर मैच है तो वो आएगा। कलर मैच है ना, इसको नीचे करेंगे, ध्यान से इधर वो रहना चाहिए, खाली रहना चाहिए। अभी हमारा कहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा तो इधर करेंगे तो ये बिगड़ जाता है, इधर करें तो ये जाता है। तो हम लोग जिधर खाली है, इधर खाली है ना, घुमा के इधर ला लिया ना, तो अगर मैच है तो ये नीचे करेंगे, कॉर्नर नीचे करेंगे, एच पीस को इसके पास लाएंगे और ऐसे पेयर बनाएंगे और इधर घुमा के ले जाएंगे और जहाँ पे लगेगा वहाँ पे ऐसे करके लगा देंगे। अगर मैच नहीं है, आप देख सकते हो ये वहाँ लगेगा, लेकिन देख सकते हो red red green red green, इसके बैक उधर ही है, ये मैच नहीं है। अभी हम लोग सॉल्व किया, लेकिन फिर से बता रहा हूँ ये मैच नहीं है। इससे पहले वाला क्या था, मैच था, मैच था तो ये नीचे गया, वो इधर आया था। ये मैच नहीं है। अगर मैच नहीं है तो ये उसके पास जाएगा, अगर मैच नहीं है तो ये इससे ज़्यादा मजबूत ये है, इसको अपने पास खींच ले रहा। इसमें है तीन कलर, आपको मालूम है, इसमें दो कलर है। मजबूत इससे ज़्यादा मजबूत ये हुआ। अगर ये मजबूत हुआ तो ये एक मैच नहीं है कलर, तो इसको खींच ले रहा। अगर वही कलर मैच हुआ तो उसको ये खींच ले रहा है। अभी आप देखा ना, इससे पहले वाला सिचुएशन में दोनों कलर मैच था, दोनों कलर मैच था तो हम लोग ये डाउन किया, ये यहाँ पे आया, ये यहाँ पे आया ना, जब जाके उठा दिया तो पेयर बन गया, हम लोग सेट कर दिया। अभी क्या है कि हम लोग इधर इस, इसको खींच लिया, मतलब इसको यहाँ से उसमें उधर ले जाएंगे, पेयर बन जाएगा, इधर घुमाएंगे, सॉल्व हो जाएगा। हो गया ना। अब इससे ज़्यादा F2L में इससे ज़्यादा इजी और कुछ नहीं है। और जितना भी आपको मुश्किल लग रहा है उतना मुश्किल है नहीं, थोड़ा आपको मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, वीडियो को अच्छा से ध्यान से देखना पड़ेगा, आप सीख जाओगे। अभी तो आपने सीखा है टॉप में, टॉप में रहेगा तो सॉल्व करेंगे। अगर बाई चांस मान लो आप बॉट इधर है वाइट, ये इधर है, क्या करोगे आप? इसको टॉप में ले जाओगे, हम्म, ऐसे साइड करके से मान लो आप इधर है, इधर है, इधर हो गया, ये इधर हो गया, दोनों एक पास में हो गए तो क्या करोगे आप? तो मैं बता रहा आपको, ये बॉटम में एच पीस कहाँ होगा? एच पीस यहाँ होगा, नहीं सेट होगा, सीधी सीधी बात है। ये देखो आप, ये मैच है, ये देख सकते हो आप, इसी का है, बाकी तीनों सॉल्व है, एक ही है हम लोग का। ये इधर है, वाइट भी इधर ही है, ये लाइन में मैच है और वाइट भी इधर ही है, तो इसको हम लोग बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं है, और ना ही हम लोग इसके लिए एल्गोरिदम याद करने की ज़रूरत है, ना ही एल्गोरिदम याद करेंगे और ना ही इसको हम लोग बाहर निकालेंगे। जो भी करेंगे यहीं से करेंगे, ये यहीं रहेगा, ये भी यहीं रहेगा, और इसको सॉल्व करेंगे, यहीं से करेंगे इसको सॉल्व। इसको बाहर निकालने का ज़रूरत नहीं है, बाहर निकालने पे यही रहता है, ये टॉप में आता है, इधर हटाना पड़ता है, टॉप में आता है, लेकिन नहीं, इसको मैं बता रहा आपको, आप देखो इधर ऐसे लगाएंगे हम लोग, R U R prime U prime, एक बार और आर, देख लिया आपने, सॉल्व, सॉल्व हो गया। एक बार और ट्राई करते हैं।
एक सिचुएशन आपने सॉल्व किया, ये मैच था, वाइट इधर ही है, ये मैच था, ये मैच नहीं है, तो इसको कैसे सॉल्व करें? अगर यहाँ मैच नहीं है ना, यहाँ मैच होगा, दो ही कलर है ना इसमें, इसमें दो ही कलर है, दो कलर है तो यहाँ मैच है। अगर यहाँ नहीं मैच है तो यहाँ मैच है, अगर यहाँ मैच है तो वाइट के पीछे जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं, फिर से सॉल्व करेंगे। ये भी इधर ही रहता है, वाइट इधर ही रहता है, इसको बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये इधर होगा ना तब भी हम लोग सॉल्व करेंगे, इसको बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग का ये कॉर्नर ना दो जगह रहता है, ये F2L solve करने में हम लोग का कॉर्नर दो ही जगह रहता है, या कुछ भी सॉल्व करने में दो जगह रहता है, आपको पता है, या तो बॉटम में रहता या तो टॉप में रहता, दो ही जगह रहता है। अभी हम लोग का किधर है, बॉटम में है, एच पीस का टॉप में है। टॉप में है तो ये भी बहुत इजी है, इतना इजी आपको नहीं याद होगा ना तो फिर आपसे कुछ नहीं होगा, छोड़ दो आप ये क्यूब सीखना। क्यूब दस सेकेंड बीस सेकेंड में सॉल्व करना आप भूल जाओ, आपसे नहीं होगा। अगर हाँ आपको दस सेकेंड बीस सेकेंड में सॉल्व करना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। अभी ये इसके पीछे है ना, पीछे है तो ऐसे डायरेक्ट उठा देंगे, डायरेक्ट इसको उठा देंगे, एक बार इसको वहाँ लेके जाएंगे, बन गया ना, बन गया ना पेयर। अभी इससे ज़्यादा इजी क्या है मेरे भाई। देखो आप इधर मैच रहने से हम लोग ऐसे are you are you लगा के सॉल्व किया था, लेकिन मैच नहीं है। अगर मैच नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे, पेयर बन जाता है। एक बार ऊपर एक बार उधर, पेयर बन गया। ऐसे किया, सॉल्व किया। देखो आप, ये पीछे मैच है, आगे मैच नहीं है। एक बार और देखता हूँ, ये यही है, आप देख रहा आपको, ये इधर चिपक है, इधर चिपक के है तो कौन सी बड़ी बात है। एल्गोरिदम याद करने का ज़रूरत ही नहीं है हम लोग को। मैं आपको बता रहा, देखो आप R U R prime U prime, R U R prime U prime, बस आपको ज़्यादा नहीं, दो बार करना है। दो बार करते ही ये सेट हो गया, इधर आ गया, बस आर एकदम इजी है। अगर आपका एक मिनट में आप सॉल्व कर रहे हो ना तो आपका तीस सेकेंड ये ले लेगा। आपको इसी पे ध्यान दो सीखने के लिए, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यही है, नहीं तो आपको विश्वास नहीं होगा। एक ही एल्गोरिदम से ये पूरा येलो हो जाएगा और एक ही एल्गोरिदम से ये पूरा सेट हो जाएगा। यानी दो एल्गोरिदम, दो एल्गोरिदम का मतलब आप समझ रहे हो ना, फाइव सेकेंड, मामूली पाँच सेकेंड में ये सॉल्व हो जाएगा आपका। मैं लिख के दे रहा हूँ हंड्रेड परसेंट मैं सॉल्व करना सिखा दूँगा, लेकिन जो भी टाइम लगेगा ना आपको इसमें टाइम लगेगा। इसी को आप सीखो, जब भी टाइम मिले तो इसको बनाते रहो बनाते रहो। ये फिंगर जो उंगली का फिंगर है इस पे बैठ जाएगा, अगर मैं आपका इस पे बैठ गए तो बस।